आपने india gate चाहे टीवी पर देखा हो या दिल्ली जाकर देखा हो, ज़रूर देखा होगा। जी हाँ, वही india gate जिसके नीचे पिछले 50 वर्षों से amar jawan jyoti की मशाल लगातार जल रही थी। लेकिन 21 जनवरी 2022 को india gate पर amar jawan jyoti को national war memorial में विलय कर दिया गया। ये ज्योति देश के वीर जवानों की शहादत की प्रतीक है। शुक्रवार को amar jawan jyoti को युद्ध स्मारक ले जाया गया और india gate पर बने amar jawan jyoti को हमेशा के लिए बुझा दिया गया। केंद्र सरकार पहले ही स्पष्ट कर चुकी है कि amar jawan jyoti की मशाल की लौ को बुझाया नहीं जा रहा है, बल्कि इसे राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की ज्वाला में मिलाया जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट कर जानकारी दी कि अब india gate पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगाई जाएगी। आपको बता दें कि india gate अंग्रेजों द्वारा प्रथम विश्व युद्ध और थर्ड एंग्लो अफगान वार में शहीद होने वाले भारतीय जवानों की याद में बनाया गया था। india gate की दीवारों पर शहीद सैनिकों के नाम लिखे हुए हैं। इसके अलावा 1972 को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा amar jawan jyoti की स्थापना की गई थी। दरअसल 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच होने वाले युद्ध में जो फौजी जवान शहीद हुए थे, उनकी याद में amar jawan jyoti जलाने की शुरुआत की गई थी। 26 जनवरी 1972 को इंदिरा गांधी ने amar jawan jyoti का उद्घाटन किया था और 3843 शहीद जवानों को श्रद्धांजलि देने के लिए एक इटर्नल फ्लेम लगाया गया था, जो पिछले 50 वर्षों से बिना एक सेकंड बुझे लगातार जल रहा था, जिसे 21 जनवरी दोपहर 3:30 बजे हमेशा के लिए बुझा दिया गया। याद रहे कि इटर्नल फ्लेम को पहले एलपीजी से जलाया जाता था, लेकिन 2006 से सीएनजी के माध्यम से जलाया जा रहा था। दूसरी तरफ india gate से केवल 400 मीटर की दूरी पर बने national war memorial पर ज्योति जलाकर नए युग की शुरुआत कर दी गई है। इस तरह amar jawan jyoti को national war memorial में विलय कर दिया गया। इसके पीछे का तर्क ये है कि दो जगहों पर मशाल का रखरखाव करना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। सेना के सूत्रों का ये भी कहना है कि अब जबकि देश के शहीदों के लिए national war memorial बनाया गया है, तो फिर amar jawan jyoti पर क्यों अलग से ज्योति जलाई जाती रहे। हालांकि जब national war memorial को बनाया जा रहा था तब ये कहा गया था कि amar jawan jyoti को नहीं बुझाया जाएगा, लेकिन अब ये फैसला लिया गया है कि amar jawan jyoti को बुझाकर केवल एक ही जगह यानी नेशनल मेमोरियल वॉर पर ही मशाल लगाई जाएगी, जिसके बाद राजनीति तेज हो गई है। इस मामले में कांग्रेस ने आपत्ति जताई है और कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने ट्वीट कर बीजेपी को आड़े हाथों लिया है। राहुल गांधी ने लिखा है कि बहुत दुख की बात है कि हमारे वीर जवानों के लिए जो अमर ज्योति जलाई गई थी उसे आज बुझा दिया जाएगा। कुछ लोग देश प्रेम और बलिदान नहीं समझ सकते। कोई बात नहीं, हम अपने सैनिकों के लिए amar jawan jyoti एक बार फिर जलाएंगे। आपको बता दें कि national war memorial फरवरी 2019 में बनाया गया था और इसकी लागत तकरीबन 176 करोड़ रुपए रही थी।
National war memorial लगभग 40 एकड़ में बनाया गया है और इसमें 4 सर्किल बनाए गए हैं। पहले सर्किल में बीच में स्तंभ लगाया गया है, सबसे ऊपर अशोक चक्र लगा हुआ है और सबसे नीचे लिखा हुआ है, शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पर मरने वालों का यही बाकी निशान होगा। वहीं दूसरे सर्किल को वीरता चक्र का नाम दिया गया है, जबकि तीसरे सर्किल का नाम त्याग चक्र रखा गया है और इसी तीसरे सर्किल की दीवारों पर अब तक जितने फौजी शहीद हुए हैं उनका नाम लिखा गया है। जबकि चौथी और आखिरी सर्किल में पेड़ लगाकर ये दर्शाने की कोशिश है कि हमारे फौजी हमारी हिफाजत कर रहे हैं। तो दरअसल ये है war memorial जो अब देश की धरोहर होगा और देश के जवानों की शहादत का गवाह होगा। Bureau report, global boundary.
Alpha Hospital and Trauma Centre, Engineering College चौराहा, सीतापुर रोड, लखनऊ।